इस कार्यक्रम को Joyce Meyer Ministries के मित्रों और भागीदारों द्वारा संभव बनाया गया है।
पता है, आप कह सकते हैं खैर मैं परमेश्वर पर भरोसा कर रहा हूँ और मैं इसके बारे में परमेश्वर से प्रार्थना कर रहा हूँ। मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहूँगी, आप किस पर क्रोधित हैं? ओ स्वागत है आनंद लो प्रतिदिन के जीवन का। मैं आज हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। आज मैं हर किसी के पसंदीदा विषय अनुशासन और आत्मनियंत्रण पर बात करूँगी। अब देखिए, क्या आप उत्साहित नहीं हैं? अब अपना टेलीविजन बंद मत कर देना, आपको इसे सुनने की जरूरत है। चाहे आप बहुत अनुशासित व्यक्ति हो तब भी हमें हमेशा उन बातों को नया करने की ज़रूरत होती है जिनमें शायद हम पहले से ही बहुत अच्छे हैं। नियंत्रण प्राप्त करने के औजार जानते हैं, हमारे पास आत्म नियंत्रण है। तो पहली बात जो आपको करनी होगी वो ये है, कहना बंद करना कि बस मेरे पास कोई आत्मनियंत्रण नहीं या मैं बस अनुशासित नहीं हूँ। आत्मनियंत्रण आत्मा के फलों में से एक है और बाइबल में लिखा है हमारे पास यीशु है, हमारे पास उनका आत्मा है, तो इसलिए हम में आत्मा का फल भी मौजूद है। पर यह बीज के रूप में आता है और इसे विकसित करने के लिए अभ्यास किया जाना बहुत ही ज़रूरी है। जैसे धीरज उदाहरण के लिए आत्मा का एक फल है और यदि आप इस शब्द का मूल भाषा में अध्ययन करें तो इसमें लिखा है ये एक ऐसा फल है जो परीक्षा के अधीन बढ़ता है। खैर, मुझे ये परिभाषा पसंद नहीं है, पर इसका भी कारण है वो ये कि मैं कभी भी धीरज सीखने वाला नहीं हूँ। यदि मेरे पास जीवन में धीरज रखने के बारे में कुछ नहीं है तो बस आज सुबह मेरा और डेव का एक मसला था। क्या आपका कभी कोई मसला हुआ है उसके साथ जिससे आप विवाहित हैं और कभी भी अच्छे से नहीं सुनते? बेशक वो कहते हैं कि मैं अच्छी तरह से सुनता भी नहीं हूँ, जिससे मुझे एक छोटी सी समस्या है जो उनकी एक बड़ी समस्या है। तो वो कहते हैं आ आ, और मैं सुनकर बहुत थक जाती हूँ। और हाँ, और आज सुबह मैं उनसे पूछ रही थी आज का मौसम कैसा रहेगा, और शुरुआत में ही मैंने इसे ज़ोर से कहा क्योंकि मैं जानती हूँ वो मुझे कभी नहीं सुनते। मैंने कहा आज का मौसम कैसा रहेगा, और उन्होंने कहा हाँ हाँ। मैंने कहा आज का मौसम कैसा रहेगा, और उन्होंने कहा हाँ, और मैंने कहा आज का मौसम कैसा रहेगा। <laughs> तो उन्होंने कहा खैर आज तुम बहुत अच्छा नहीं रहने वाली हो। मैंने कहा चिंता मत करो, आज मैं शिक्षा दे रही हूँ अनुशासन और आत्मनियंत्रण विकसित करने के बारे में, तो शायद जब मैं घर पर जाऊंगी मैं अच्छा व्यवहार करूंगी, इसलिए आपको इसकी ज़रूरत ज़रूरत ना हो तब भी मैं कहूँगी।
नीति वचन सोलह बत्तीस, धीर जन किसी योद्धा से भी उत्तम है और जो क्रोध पर नियंत्रण रखता है वो ऐसे मनुष्य से उत्तम होता है जो पूरे नगर को जीत लेता है। तो परमेश्वर हमें काम दे रहे हैं, अब वो हमें ऐसा कोई काम नहीं देते जिसे करने में वो हमारी मदद नहीं करते, पर वो हमें अपनी स्वयं की भावनाओं पर, विचारों पर, उन शब्दों पर जो हम बोलते हैं उस पर राज करने का काम देते हैं। मैं अनुशासन और आत्मनियंत्रण की ज़रूरत के बारे में बात कर रही हूँ। यदि हम कभी वो बनना चाहते हैं जो हम कहते हैं कि हम बनना चाहते हैं, और इब्रानियों बारह ग्यारह में लिखा है, जिस समय ताड़ना दी जा रही होती है उस समय ताड़ना अच्छी नहीं लगती। क्या कोई आमीन कह सकता है यहाँ पर? पर आगे चलकर जो ताड़ना का अनुभव करते हैं उनके लिए ये नेकी और शांति का सुफल प्रदान करता है। खैर, हमें आगे चलकर पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। हम वहाँ पहुँचेंगे और मैं कहती हूँ जीवन में निवेश करने वाले हैं और जुआ खेलने वाले, जुआ खेलने वाले वे लोग हैं जो गलत काम करने की कोशिश करते हैं, ये उम्मीद करते हुए कि वे ऐसा करते रहेंगे और फिर भी अच्छा परिणाम पाएंगे। काम नहीं करता। निवेश करने वाले वो लोग हैं जो सही चीज़ अभी करते हैं, हालांकि ये ठेस पहुंचाती है, क्योंकि वे आगे चलकर जीवन में अच्छा परिणाम चाहते हैं। पता है, चलो उन लोगों को लेते हैं जो पैसा बचा रहे हैं। खैर, निश्चित ही अपना सारा पैसा अभी खर्च कर देने में ज़्यादा मज़ा आएगा बजाय इसका कुछ हिस्सा बचाने के। पर फिर आगे चलकर जब कोई आपात स्थिति आए जिसकी आपने अपेक्षा नहीं की थी, या आपकी नौकरी पर कुछ हो जाए, या आपको निकाल दिया जाए, या कुछ दिन के लिए छुट्टी हो जाए, या जब रिटायरमेंट का टाइम आता है, आपको पता है हम दूसरे लोगों की ओर देख सकते हैं जिन्होंने जीवन में पहले ही वो किया है जो सही है और अब वो सुखी से कहते हैं। खैर, आपके लिए ये अच्छा होगा कि आपके पास वो सारा पैसा हो। खैर, लोग बस यही चीज़ें होते हुए नहीं देख पाते क्योंकि कारण और प्रभाव हमेशा होते हैं। और यदि हम सही बात करते हैं, जो बात परमेश्वर हमें करने के लिए कहते हैं, तो आखिर में हमें वो परिणाम मिलेगा जो वो कहते हैं कि हमें मिलेगा। पर हमें अभी निवेश करना होगा, चाहे ये कठिन हो, चाहे इस समय सही न लगता हो, पर आगे चलकर मैं आपसे कहना चाहूंगी कि बने। यदि आप पहले ही नहीं बने हैं तो वो व्यक्ति बने जो बस अभी के लिए नहीं जीता है और अब इस समय कैसा महसूस करते हैं और अभी कैसा अच्छा महसूस होता है, पर बात के लिए जिए क्योंकि ये हमेशा आएगा। जानते हैं, मेरा मानना है कि बहुत से लोग जो जीवन में आशीषें चाहते हैं और भलाई चाहते हैं, पर वे काम नहीं करना चाहते या ज़रूरी प्रयास नहीं लगाना चाहते हैं। मैं कहना पसंद करूंगी, वे लोग जो बिना काम किए लाभ पाना चाहते हैं। अब हमें शारीरिक कामों से बचना होगा जो हमारी ऊर्जा के किसी ऐसे काम को कारगर बनाने की कोशिश कर रही है जो केवल परमेश्वर ही कर सकते हैं, पर हमें अवश्य परमेश्वर के कामों को करने की ज़रूरत है। यीशु ने भी कहा, मैं परमेश्वर के कामों को करने के लिए आया। तो चीज़ें हैं जो परमेश्वर हमें करने के लिए देते हैं, उनके वचन में ये भरी पड़ी हैं। इसे करो, इसे ना करो, इसे करो, इसे ना करो। यदि तुम इसे करते हो तो ये होगा, यदि तुम ये करते हो तो वो होगा। और हमारे पास एक दिशा निर्देश है, हम अंदाज़ा लगाने वाला जीवन नहीं जी रहे हैं। हमारे पास एक दिशा निर्देश है और परमेश्वर का वचन सचमुच हमारे जीवन के सभी पहलुओं को सम्मिलित करता है। यदि ये इसे विशेष तौर पर सम्मिलित नहीं करता तो हमारे पास वचन का आत्मा है और हमारे पास चलने के लिए परमेश्वर का विशेष गुण है। तो हम बस जानते हैं कि कुछ खास बातें हैं जो परमेश्वर हमें करने देंगे और कुछ खास बातें जो नहीं करने देंगे, पर कोई भी लगातार गलत कामों को करते रहने की अपेक्षा नहीं रख सकता और अंत में सही परिणाम पा सकता है। चलो बस कह ले उदाहरण के लिए, आप खुद का ख्याल नहीं रखते हैं, आप गलत चीज़ खाते हैं, आप हर समय जंक खाते हैं। मुझे नहीं पता, शायद आप एक दिन में दो पैकेट सिगरेट भी पी जाते हो या शायद शराब पीते हैं और आप पर्याप्त नींद नहीं लेते, शायद आप बहुत ज़्यादा कठिन परिश्रम करते हैं। खैर, बाद में आपके शरीर में कुछ होगा जिसे आप पसंद नहीं करेंगे। मेरे पति ने साठ सालों तक वर्कआउट किया है, अब वो अस्सी साल के हैं और उन्होंने वर्कआउट किया है, उन्होंने साठ साल तक इसका अभ्यास किया है। खैर, वो अपनी उम्र के हिसाब से कमाल के लगते हैं। खैर, हमेशा ऐसे लोग होते हैं जो कहते हैं, खैर भाई काश मैं आपकी तरह लगता। खैर, उन्होंने इस तरह काम ना करके इसे नहीं पाया है, उन्होंने इसे पाया है सही चीज करके। बहुत समय ऐसा होता है जब इसे करना कठिन था, तो हमें पछतावे के साथ अपना जीवन नहीं जीना चाहिए। खैर, मैं पछतावा करता हूँ कि मैंने इसे नहीं किया, मुझे पछतावा है मैंने वो नहीं किया। पवित्र आत्मा की अगुवाई में चलो और स्वयं को अनुशासित करें वे करने के लिए जो आप जानते हैं कि परमेश्वर चाहते हैं कि आप करें, चाहे इसे करने का मन ना हो तब भी, चाहे ये कठिन हो तब भी। जीवन में सभी चीज़ें आसान होने के लिए नहीं बनी हैं। कई बार बढ़ने के लिए हमें संघर्ष की ओर आत्मिक रूप से सिद्ध होने की ज़रूरत होती है। परमेश्वर चाहते हैं कि हम बहुतायत का जीवन पाए, पापों से माफी और दोष भावना से मुक्ति। वो चाहते हैं कि हम महिमा, अनुग्रह, दया आनंद, शांति और धार्मिकता पाए। बस उस तरह के जीवन के बारे में सोचिए जो परमेश्वर चाहते हैं कि हम पाएँ। ताकत, योग्यता, शक्ति, सामर्थ्य और शत्रु के ऊपर अधिकार, स्वास्थ्य और समृद्धि, अच्छे संबंध। खैर जानते हैं, चलिए उदाहरण के लिए संबंधों को ले लीजिए। यदि आप अच्छे संबंध रखना चाहते हैं तो अभी लोगों के साथ अच्छा व्यवहार करने के लिए आपको स्वयं को अनुशासित करना होगा। आप हमेशा हर बात में अपनी मनमर्जी नहीं चला सकते और लोगों के साथ किसी प्रकार का अच्छा संबंध नहीं रख सकते। कोई भी संबंध स्वस्थ नहीं है यदि ये पूरी तरह से एक तरफ का होता है तो, जहां एक व्यक्ति सब कुछ दे रहा है और दूसरा बस ले रहा है। यदि हम अच्छा संबंध रखना चाहते हैं तो हमें लोगों से अच्छी तरह बात करनी होगी। हम बस हमेशा उनकी वो सब गलत बातें उनसे नहीं कह सकेंगे जो हम सोचते हैं कि वे हैं। हमें प्रार्थना करने की ज़रूरत है और ऐसी बातें करने की ज़रूरत है जो उनका हौसला बढ़ाए और उन्हें प्रोत्साहित करे और उन्हें और ज़्यादा मजबूत बनाए। आप अच्छा संबंध रख सकते हैं, पर आपको ऐसा करने के लिए उनमें निवेश करना होगा। परमेश्वर चाहते हैं कि हम उनकी उपस्थिति का आनंद लें। वो चाहते हैं कि हम उन्हें और उनके पुनरुत्थान की सामर्थ्य को जानें। बाइबल में अनंत प्रतिज्ञाएं हैं। दरअसल उनमें पाँच हजार से ज्यादा है। निर्भर करता है आप पता लगाने के लिए कितने संसाधन का उपयोग करते हैं। मेरा मतलब है मैंने कुल मिलाकर पाँच हजार से दस हजार देखे हैं, यहाँ तक कि उससे भी ज्यादा। और चलो बस एक बार कह लें कि परमेश्वर के वचन प्रतिज्ञाओं की बहुतायत है, पर परमेश्वर हमेशा के किरदार देते हैं निभाने के लिए, क्योंकि हम परमेश्वर के साझेदार हैं। हम उद्धार एक मुक्त वरदान है, पर फिर भी हमें परमेश्वर के लिए जीने का फैसला करना होगा। हमें पक्षतापी बनने का फैसला करना होगा और परमेश्वर को हमें बदलने देना होगा। आपका जीवन नहीं बदलेगा यदि आप बदलने की चाह नहीं रखते हैं तो। और मेरे ख्याल से बहुत से लोग बस कुछ सिंसर्स प्रेयर्स किस्म की प्रार्थना करना चाहते हैं और सोचते हैं कि उनका पूरा जीवन जादुई रूप से बदल जाएगा। खैर ऐसा नहीं होगा। जो चीज़ आपको बदलेगी वो है परमेश्वर के वचन को सीखना, नियमित तौर पर वचन का अध्ययन करना, अनुशासन में बने रहना। अब मैं जानती हूँ कि अनुशासन का हर किसी पर प्रभाव नहीं पड़ता है। अनुशासन हर किसी का पसंदीदा विषय नहीं है। ये उनमें से एक है जिसे मैं कहती हूँ एक आउच। हालेलुया। अब मैं आपको इन्हें बता रही हूँ कि ये ऐसे हैं जैसे आउची, पर यदि आप इसे करते हैं और इसके अनुसार जीते हैं तो बाद में आप कहेंगे हालेलुया, मैं बहुत खुश हूँ कि मैंने इसे किया। क्या आप एक अनुशासित व्यक्ति हैं? विश्वास कीजिए कि आप हैं, पर शायद वास्तव में आपने इसका ज्यादा अभ्यास नहीं किया है कि आपके जीवन में कारगर हो। लोग अक्सर बिना वो किए आशीष चाहते हैं, वे पाने में असफल हो जाते हैं और ईर्ष्या करने लगते हैं उससे जो दूसरे लोगों के पास है। वाओ, क्या आप किसी से ईर्ष्या करते हैं और आप किस बात का ईर्ष्या करते हैं? खैर, मैं उस औरत के रूप से ईर्ष्या करती हूँ। वो बस इतनी सुंदर दिखती है और मैं कितनी भारी भरकम हूँ और कितनी बेडोल। खैर, हो सकता है तुम वो सब खाते हो जो तुम खाना चाहते हो और वो व्यक्ति स्वयं को अनुशासित रखता हो और वो स्वास्थ्य भोजन खाता हो। खैर, काश मेरे पास उतना पैसा होता जितना तुम्हारे पास है। मैं उस पैसे से ईर्ष्या करता हूँ जो तुम्हारे पास है। खैर हाँ, कई बार बस लोगों को मेरे पैसे दिखते हैं, पर फिर भी उन्हें उसका ख्याल रखना पड़ता है। ये एक प्रकार से मूर्खता है उससे ईर्ष्या करना जो किसी के पास है, यदि हम वो करना नहीं चाहते जो उन्होंने उसे पाने के लिए किया। पता है, कई बार मेरे पास ऐसे लोग होते हैं जो मेरी आलोचना करते हैं या मेरे बारे में बयान देते हैं, पर मुझे सीखना पड़ा कि वो लोग जो मुझसे ईर्ष्या रखते हैं वे ईर्ष्यालु हैं, क्योंकि वे मेरे जैसे एक मिनिस्ट्री तो चाहते हैं या मेरे जैसा एक जीवन, पर वो उसे नहीं करना चाहते जो इसे पाने के लिए मैंने किया। मेरे बहुत से साल सचमुच बहुत कठिनाई भरे थे इससे पहले कि मैं उस मुकाम पर पहुंचती जहां मैं टेलीविज़न पर हो सकती थी और सौभाग्य पा सकती थी बात करने का पूरी दुनिया से। मैं आज सुबह बस किसी से बात कर रही थी इसके बारे में कि कैसे मैंने और डेव ने कठिन परिश्रम किया था इस मिनिस्ट्री की शुरुआती सालों में। मेरा मतलब है, मुझे याद है मिनिस्ट्री ट्रिप से घर आना और बस इतना ज़्यादा थका होना कि और मुझे ऐसा लगा जैसे कि कभी भी दोबारा अच्छा महसूस नहीं कर पाऊंगी। तो हमने ऐसा काम किया और अब हम परमेश्वर आपके जीवन में महान बातें करना चाहते हैं, पर क्या आप उसमें भूमिका अदा करना चाहते हैं जो वो आपको करने के लिए देते हैं? मुझे पता है कि लोग हैं जिनको इसे सुनने की ज़रूरत है। अगर मुझसे पूछा जाए कि इस समय क्या आप अपने जीवन में किसी ऐसी बात के बारे में जानते हैं, आपके जीवन का कोई ऐसा क्षेत्र है जहां आप परमेश्वर के प्रति आज्ञाकारी नहीं रहे हैं और आप जानते हैं कि आप कुछ ऐसा कर रहे हैं जो आपको नहीं करना चाहिए और फिर भी उसे कर रहे हैं। खैर, फिर प्रेम में मुझे बस आपको बताने की ज़रूरत है कि एक बीज बो रहे हैं और उस फसल को आप पसंद नहीं करेंगे जब वो उगेगी, पर धन्यवादपूर्ण तरीके से आप इसे बदल सकते हैं और आप इसे इसी समय बदल सकते हैं। आप पश्चाताप कर सकते हैं और पश्चाताप करने का मतलब बस अफसोस करना नहीं है। पश्चाताप का मतलब होता है पूरी तरह से मुड़ना और बिल्कुल ही अलग दिशा में जाना। आप एक फैसला कर सकते हैं जो आज आपके जीवन में कमाल का परिवर्तन लाना शुरू कर देगा यदि आप इसे करेंगे। खैर Joyce, मैं बस मैं बस एक अनुशासित व्यक्ति नहीं हूँ। खैर, आपके पास आत्मनियंत्रण है। शायद आपने इसका अभ्यास न किया हो, पर आपके अंदर आत्मनियंत्रण है। भजन संहिता 106 वचन 12-14 में इस ईर्ष्यालु बात के लिए बढ़िया उदाहरण है और मैं असल में आपके लिए पहले अंतिम वचन पढ़ूंगी। इसमें लिखा है, लोग मूसा से डाह रखने लगे और हारून से वे डाह रखने लगे जो यहोवा का पवित्र याजक था। इसे सुनिए, भजन संहिता 106:12। तब उन्होंने उसके वचनों का विश्वास किया और उसकी स्तुति गाने लगे।
परंतु वे झट से उसके कामों को भूल गए और उसकी युक्ति के लिए न ठहरे। इजरायली जब उन्हें मिस्र में दासत्व से बाहर निकाल लिया गया तो वे उत्साहित थे और वे परमेश्वर की स्तुति कर रहे थे, ओ ये एक महान दिन है। पर जब वे कठिन समयों से गुजर रहे थे, चलो भैया मैं चाहती हूँ कि आप इसे समझे, बस बीच में वे कठिन समय से गुजर रहे थे, वो उन सभी अच्छी बातों को भूल गए जो परमेश्वर ने उनके लिए की थी और उन्होंने केवल उसके बारे में सोचा जिससे वे अब इस समय गुजर रहे थे। खैर, ये ऐसा तरीका है जो अनुशासन के साथ होता है कि आपको पता है, हम उसे देख सकते हैं यदि हम स्वयं को इसमें अनुशासित रखते हैं। कुछ दूसरी बातें जिसके साथ एक आशीष जुड़ी है, पर बाइबल बताती है कि जिस समय ताड़ना दी जा रही होती है उस समय ताड़ना अच्छी नहीं लगती, पर जो ताड़ना का अनुभव करते हैं उनके लिए आगे चलकर नेकी और शांति का सुफल प्रदान होता है। तो शायद ये इस समय अच्छा ना लगे, पर इसके साथ एक आशीष जुड़ी है। यदि आप वो करते हैं जो परमेश्वर चाहते हैं कि आप करें अपने जीवन के इस मुकाम पर, उन अच्छी बातों को मत भूलिए जो परमेश्वर ने आपके लिए की हैं। जब आप कठिन दौर से गुजर रहे हो तब भी सभी अच्छी बातों को याद करें जिन्हें परमेश्वर ने की हैं। वे उसकी युक्ति के लिए न ठहरें, इतना अधीर मत बनिए। पर जब तक आप जान नहीं जाते, बाहर जो ये उसकी जो परमेश्वर आपको दिखा रहे हैं कि आपको क्या करना चाहिए, और फिर उसे करिए। उन्हें जंगलों में अति लालसा की और निर्जन स्थान में ईश्वर की परीक्षा की। उन्हें चीजें चाहिए थी और वे बेताबी से उसे चाहते थे, क्योंकि वे उसे चाहते थे जो मूसा और हारून के पास था। शायद ये था परमेश्वर के साथ उनका संबंध, या वो अगुवाई जो उनके पास थी, या वो अधिकार जो उनके पास थे, और वे उनसे डाह करने लगे। पर सुनिए, तब उसने उन्हें मुंह मांगा वर तो दिया, परंतु उनके प्राण को सुखा दिया। जानते हैं, कई बार परमेश्वर हमें कुछ ऐसा देंगे जिसे हम चाहते हैं, बस ये साबित करने के लिए कि हम अभी भी उसे संभालने के लिए तैयार नहीं है। पता है, मैं अपनी मिनिस्ट्री का बहुत समय पहले से ही बढ़िया काम चाहती थी। मेरा मतलब है, मैं 25 लोगों को हर मंगलवार शाम को अपनी बैठक में शिक्षा देती थी। मुझे उसके लिए पैसा नहीं मिलता था। मैंने प्रभु सेवा में जाने के लिए अपनी फुल टाइम नौकरी छोड़ दी और जानते हैं, मेरा एक सपना और एक विजन था, पर मेरे पास बस यही था। खैर, जानते हैं, ऐसी चीज़ों पर टिके रहना काफ़ी चुनौतीपूर्ण होता है जब स्वाभाविक रूप से कुछ न दिखाई देता हो। पर मैं इसे करती रही, करती रही, करती रही और करती रही और धीरे धीरे करके चीज़ें बढ़ीं। जब मेरे लिए परिस्थिति आई उस बाइबल स्टडी को छोड़ने की, मैं अंत में एक चर्च में नौकरी करने जाने लगी और उन्होंने मुझसे वुमेन्स मीटिंग की अगुवाई करने को कहा जो काफ़ी बड़ी थी। खैर, फिर परमेश्वर ने मुझसे वहाँ से निकल जाने के लिए कहा और उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम जाने को कहा। तो ये आता चरणों में और मात्रा में, पर कोई भी परमेश्वर से बस एक सपना नहीं पाने वाला अपने जीवन के बारे में कुछ करने के लिए, और अगली सुबह बिस्तर से निकलेगा और इसे कर लेगा।
कई बार परमेश्वर हमें अंत दिखाते हैं शुरुआत से और हम जान नहीं पाते कि हमें अभी भी मध्य से होकर गुजरना होगा। उसके बारे में सोचिए, हर चीज़ की एक शुरुआत होती है, पर वहाँ एक मध्य होता है अंत से पहले। चलो कह लें कि आपको पचास पाउंड घटाने की ज़रूरत है। खैर, शुरुआत करना सचमुच उतना कठिन नहीं होता। कोई भी रविवार की रात खाना खाने के बाद डाइट पर जा सकता है। पर क्या होता है जब मंगलवार की दोपहर के करीब आपको जोरदार भूख लग जाती है? खैर, तभी इस अनुशासन को आना होगा और आपको थोड़ा दुख उठाने की चाह रखनी होगी, ये जानते हुए कि यदि आप वो करते रहेंगे जो सही है तो आप थोड़ा-थोड़ा करके परिणाम पाएंगे। अब मैं कुछ लोगों को जानती हूँ जिनमें शारीरिक खराबी है, शायद उनकी कुछ मेडिकल चीज़ें हैं जो चल रही हैं जो उनका वज़न घटाने से रोकती है, पर मैं बस सामान्य परिस्थितियों की बात कर रही हूँ जहाँ लोगों को स्वयं का ध्यान रखना चाहिए और वो नहीं रख रहे हैं। आप इसी बात को आर्थिक मसलों के लिए भी लागू कर सकते हैं। कितने लोग हैं जो एड़ी से लेकर चोटी तक कर्ज में डूबे हैं और वे परमेश्वर को पुकार रहे हैं आर्थिक चमत्कार के लिए। खैर, परमेश्वर से एक चमत्कार की मांग करें और शायद वो आपको एक नौकरी दे सकते हैं, या उनसे एक चमत्कार की मांग करें और वे शायद आपको दूसरी नौकरी दे कुछ समय के लिए। परमेश्वर एक चमत्कार की मांग करें और शायद वो आपको चीजें दिखाए जिस पर आपको और ज्यादा पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं। किसी भी समय हम प्रार्थना करते, परमेश्वर हमारी सुनते हैं और वो हमारी प्रार्थना का जवाब देते हैं, पर हमेशा चमत्कारिक तरीके से नहीं। बहुत बहुत बार परमेश्वर हमें कुछ दिखाएंगे जिसे हमें करने की ज़रूरत है या उसे बंद करने की ज़रूरत है, यदि हम परिणाम पाना चाहते हैं जिसे हम कहते हैं कि हमें चाहिए। पता है, आप कह सकते हैं मैं परमेश्वर पर भरोसा रखता हूँ और मैं इसके बारे में प्रार्थना कर रहा हूँ। खैर, मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहूंगी, क्या आप किसी पर नाराज हैं? अ आप शायद सोचिए, खैर Joyce, अब क्या हमें उसके बारे में बात करनी होगी? आत्मनियंत्रण के बारे में बहुत बातें हो गई, अब क्या हमें क्षमा न करने के बारे में बात करनी होगी? हाँ, क्योंकि जानते हैं क्या, मेरा मानना है कि सचमुच सामान्यतः दसों लाख प्रार्थनाएं अनुत्तरित हैं क्योंकि लोग क्षमाहीनता थामे रहते हैं अपनी दिल में उसी समय जब वे प्रार्थना कर रहे होते हैं और परमेश्वर से मांग रहे होते हैं कि उनके जीवन में कुछ महान करें। इसलिए मैं तुम्हें बताती हूँ कि तुम प्रार्थना में जो कुछ मांगोगे, विश्वास करो वो तुम्हें मिल गया है, वो तुम्हारा हो गया है। मुझे वो अनुवाद पसंद है जिसमें लिखा है, विश्वास करो कि तुम्हें ये मिल गया है और तुम इसे पाओगे। खैर, मैं तुम्हें नहीं बता सकती इसमें कितना समय लगेगा इससे पहले कि तुम इसे पाते हो। हमें कई बार विश्वास में लंबे समय तक इंतजार करना होता है, हमें कुछ चीजें छोड़नी पड़ती हैं, पर हमें हार नहीं माननी और इसमें लगाना है अनुशासन। और अंत में हम पाते हैं परमेश्वर ने मुझे बुलाया करने के लिए जिसे मैं 45 साल पहले से कर रही हूँ, पर मैंने इसे अगले ही दिन से करना शुरू नहीं किया था। मैं इन छोटी बाइबल स्टडीज़ में 5 साल लगा चुकी हूँ। मैंने 5 साल लगाए किसी और के लिए काम करने के लिए। मैं हमेशा लोगों से कहती हूँ, यदि आपको अधिकार के अधीन कैसे आना नहीं पता तो आप अधिकार पाने के योग्य नहीं हो। वो पाँच साल जिसमें मैंने किसी और के लिए काम किया, मुझे हमेशा वो पसंद नहीं आता जो वो मुझे करने को कहते थे। और शायद वो सब प्रभु ही थे, क्योंकि वो चाहते थे कि चीज़ों से होकर गुजरूं जहाँ एक अच्छा रवैया सीख सकूँ उनके बीच। हालाँकि मुझे वो नहीं मिल रहा था जो मैं चाहती थी, और शायद वो मेरे जीवन में साबित करना चाहते थे कि मैं बस प्रभु सेवा नहीं कर रही थी इस कारण से कि कितना पैसा मैं कमा रही हूँ, पर ये कि मैं इसे कर रही थी प्रभु के प्रति मेरे प्रेम और मेरी आज्ञाकारिता के कारण। तो मैं इस पूरे समय बड़ी बातों के लिए प्रार्थना कर रही थी, पर वे मेरी ओर आ रही थी, मुझे उनका इंतज़ार करना था। और एक बात जो मुझे सीखनी पड़ी वो थी उसे सीखना जो आगे बाइबल में लिखा है, और जब कभी तुम प्रार्थना करते खड़े होते हो तो यदि तुम्हें किसी से कोई शिकायत है तो उसे क्षमा कर दो। क्या आप जानते हैं परमेश्वर की अर्थव्यवस्था में आप सरकार पर नाराज भी नहीं होते हैं। हमें हर बात क्षमा करनी होगी, हर बात जिसकी हमें किसी से शिकायत है, इसे हमें परमेश्वर की ओर मोड़ना होगा और उस पर विश्वास करना होगा कि वो हमारे रक्षक बने। मेरा विश्वास है कि विश्वास के जीवन में ज्यादा बढ़ोतरी होती है क्षमाहीनता के जरिए बजाय किसी और क्षेत्र में जो शत्रु हमारे विरुद्ध इस्तेमाल करता है। तो नक मिजाज मत बनिए, अपनी भावनाओं को आसानी से ठेस मत पहुंचने दीजिए, शीघ्रता से क्षमा करने वाले बनिए। इस क्षेत्र का अध्ययन कीजिए जब तक कि आप ये न जान जाए कि कितना खतरनाक है आपके लिए कड़वाहट और नाराजगी से भरे होना। परमेश्वर हमसे लोगों को उनके लिए एक एहसान के रूप में क्षमा करने के लिए नहीं कहते, वो इसे कहते हैं क्योंकि ये हमारे लिए अच्छा है। दरअसल एक बात जिसे मैंने अपने जीवन में सीखी जो मुझे परमेश्वर की आज्ञा मानने में बहुत सहज करती है वो है, हर बात जो वो मुझे करने के लिए कहते हैं या मुझे करने के लिए दिखाते हैं वो हमेशा मेरी भलाई के लिए ही होती है। परमेश्वर हमसे कठिन चीजें करने के लिए नहीं कहते हैं, बस इसलिए वो पीछे बैठे रहना और हमें कठिन बातें करते देखना पसंद करते हैं, पर वो जानते हैं यदि हम उसे करते हैं, यदि हम वो बीज में बोते हैं, आगे चलकर तैयार होगी फसल, हम उसे पसंद करेंगे। निश्चित ही परमेश्वर कम से कम आपके जीवन में एक क्षेत्र दिखाते हैं जहां आप इसे लागू कर सकते हैं। जब कभी तुम प्रार्थना करने खड़े होते हो, क्षमा करो यदि किसी से तुम्हें कोई शिकायत है तो, ताकि स्वर्ग में तुम्हारा परमपिता तुम्हारे पापों के लिए तुम्हें भी क्षमा कर दे। याकूब दो चौदह से बीस। समय के अभाव के कारण मैं इन सबको आपके साथ साझा नहीं कर पाऊंगी। हे मेरे भाइयों, यदि कोई व्यक्ति कहता है कि ये विश्वासी है तो इसका क्या लाभ, जब तक कि उसके कर्म विश्वास के अनुकूल न हो? ऐसा विश्वास क्या उसका उद्धार कर सकता है? यदि भाइयों और बहनों को वस्त्रों की आवश्यकता हो, उनके पास खाने तक को न हो, और तुम में से कोई उनसे कहे शांति से जाओ, परमेश्वर तुम्हारा कल्याण करे, अपने को गरमाओ तथा अच्छी प्रकार से भोजन करो, और उनकी देह की आवश्यकताओं की वस्तुएं उन्हें न दें, तो फिर उसका क्या लाभ? खैर, ऊ, आउच! ये एक आउच था जो जीवन में आगे चलकर हालेलुया में बदल जाएगा यदि मैं वो करूँगी जो परमेश्वर मुझसे करने को कहते हैं। हमें हमेशा देने के लिए इच्छुक होने की ज़रूरत है, हमेशा सेवा करने के लिए इच्छुक होने की ज़रूरत है, हमेशा आज्ञा मानने के लिए इच्छुक होना है। यदि इसने आपके जीवन में कोई अड़चन पैदा की है, आपके मन में, पता है आपके मन में, और आप जानते हैं कि यही एक क्षेत्र है जिसमें आपको अनुशासन और आत्मनियंत्रण इस्तेमाल शुरू करने की ज़रूरत है, तो स्वयं को अनुशासित कीजिए और टालमटोल मत कीजिए, पर आज ही शुरू कीजिए।
इस कार्यक्रम को Joyce Meyer Ministries के मित्रों और भागीदारों द्वारा संभव बनाया गया है।